नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका DGTal Editz में। दोस्तों, जब से मैंने वो तीन चार ब्रशेस लास्ट वाले बनाए हैं, डीजी पेन 11, 12 एंड 13, ये जो पेन बनाए हैं बहुत ज़्यादा पसंद आया लोगों को, बहुत यूनिक भी लग रहे हैं और इसके साथ ही लोग बहुत कुछ डिफरेंट ट्राई कर रहे हैं। तो एक मेरे सब्सक्राइबर ने कुछ अलग ट्राई किया था इसके ज़रिए। उन्होंने कुछ भी इसके ज़रिए डिज़ाइन नहीं बनाया था, सिर्फ जो टेक्सचर है वही यूज़ किया था। मैं आपको दिखाऊंगा आगे वीडियो में। उस टेक्सचर को यूज़ करके पिक्सल लैब में उन्होंने DGFont के ज़रिए एक नाम बनाया और उसमें उस टेक्सचर को ऐड किया पिक्सल लैब में, और वो इतना यूनिक लग रहा था। और जब उन्होंने वो पोस्ट व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर की और उनका नाम जो है थोड़ा सा गलत हो गया, उसकी वजह से सारे लोग कंफ्यूज हो गए कि इस ब्रश के साथ मैंने नया फॉन्ट कब ट्राई किया। बहुत सारे लोगों के कमेंट आ गए। तो मैंने डायरेक्टली उन लोगों को कहा कि ये पहले ऑलरेडी फॉन्ट बनाया था, उसी के ऊपर डीजी पेन 13 का उन्होंने टेक्सचर ऐड किया है। तो बहुत ज़बरदस्त लग रहा था वो, मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा। मैंने ऐसा पहले ट्राई नहीं किया था। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से उन्होंने यूज़ किया। तो सबसे पहले पेंटर एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं और मैंने आपको जो ब्रश दिया था उसी के ज़रिए आपको ये काम करना है, ठीक है। क्रिएट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे थोड़ा सा ब्रश का जो कलर है उसको चेंज कर देते हैं। उसके बाद में वही 13 वाला ब्रश यहाँ पे मैं चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये रहा 13 वाला ब्रश और इसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट किया, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, सिर्फ ऐसे ड्रॉ करना है। मैंने इसकी साइज जो है कम्प्लीटली बढ़ा दी है, ठीक है। तो ये देखिए सेटिंग्स में जाके मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे साइज़ रेंज जो है 300% रख दिया है। आपको जो प्रॉपर ब्रश दिया गया है वो 100% का है, ठीक है। तो उसको 300% मैंने यहाँ पे कर दिया और जो यहाँ पे जो साइज़ है वो भी 612 पिक्सल वो भी कर दी, ठीक है। यानी कंप्लीट साइज़ इसकी बढ़ाकर इसको मैंने बस इस तरीके से ड्रॉ किया। अब ये आपका टेक्सचर बन जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप टेक्सचर बना सकते हैं और ये डायरेक्टली यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, पीएनजी या फिर जेपीजी में भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। तो ये यहाँ से सेव कर दिया और पिक्सल लैब में कोई भी टेक्स्ट बनाकर आप उसमें ऐड कर सकते हैं इस टेक्सचर को, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने कुछ बनाया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरीके का मैंने बनाया था। अब ये जो फॉन्ट है नया वाला है 037, इसी के ऊपर मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से वो जो टेक्सचर है वो लगाते हैं, ठीक है। टेक्सचर में जाएंगे और यहाँ से नो टेक्सचर जो है उसको सिलेक्ट करेंगे और ये जो अभी मैंने सेव किया है उसी को यहाँ पे इस तरीके से लगा लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके का वो लग रहा है। इनेबल करने के बाद इस तरीके का आपको दिखाई देगा। तो ये इस तरीके का टेक्सचर ग्रुप में लगाया था, तो ये बहुत यूनिक दिख रहा है। अब यहाँ पे आप उसका एम्बॉस इफेक्ट भी लगाओगे तो बहुत बढ़िया ये भी आपको दिखाई देगा। देखिए इस तरीके से आपको बढ़िया टेक्सचर मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप ट्राई कर सकते हैं। जितना कुछ आप अलग ट्राई करोगे यूनिक दिखाई देगा।
अब मैंने आपको पहले ही कहा है कि इस एप्लीकेशन के बारे में मुझे ज़्यादा कुछ मालूम नहीं है, सब कुछ मालूम नहीं है, जितना कुछ मालूम है वो ही आपके साथ शेयर करने वाला हूँ मैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अलग ट्राई करके शेयर कर सकते हैं और जितना अच्छा लगे उतना आप ट्राई कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आगे इसके ऊपर बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए, सब कुछ आपको टाइम टू टाइम अपडेट होता जाएगा। Thanks for watching.